नमस्कार मिहमों मदासीफ और आप देख रहे हैं SPN 9 News क्या सीम नितिश कुमार इस्तीफा देने वाले हैं? नितिश कुमार से आखिर कानून बिवस्ता क्या संभाला नहीं जा रहा है? देश के गिरह मंतरी अमेतिश शाह ने कल जबर्दस तरीके से हमला वर हुए और अमेतिश कुमार के लिए तमाम दरवाजे बंद कर दिये और उसके बाद अब बिहार में सियासी हल चले जबर्दस तेज हो गई है और अब निटिश कुमार के तरफ से चबर्दस पलटवार भी आया है जड़ा सुनिये पूरी खबर क्या है? बिहार में गिरह मंतरी अमेतिश शाह के नवादा में दिये गए भासन पर जनता अदल यूनाइटेट के नेता ललन सी ने परते के यादी है गिरह मंतरी के भासन पर उन्होंने टूइट कर बीजेपी पर गंबीर आरूप लगाए है अगामी लोकसभा चुनाप को लेकर भी बड़ा दावा किया है एक टूइट में ललन सी ने कहा देश के गिरह मंतर अमेतिश शाह जी नवादा में आपके भासन से असपस्ट है कि बरका जटका पाटी यानि बरका जटका पाटी हतास हो गई है और बुखलाहत में है आप महामहीम रजपाल से रोज दीन में दस बार बात कीजिए हम लोगों को क्यों तकलिफ होगी ये बात साफशब्दों में कहते नजर आ रहे हैं ललनसी ने आगे कहा बंगाल केरल और महारास्ट में लोग गवा है सब देख चुके हैं कि रजपाल जैसी संस्था का राजनितिक उपियोग आप लोग किस तरह करते हैं आप चाहें तो 2024 लोग सभा चुनाब तक अपना आवास राजभवन में ही रख लीजिए परिनाम आपको 2015 वाला ही मिलेगा 2024 में भाजपा मुक्त भारत होगा बिहार में बरका जटका पार्टी को शुनने ही मिलेगा ये उन्होंने टूइट कर बताया आपको बताते चलें कि दरसल एक अन्य टूइट में उन्होंने कहा जुमलो और जूटो वादों के कारण भाजपा ने अपनी विश्विशनीता खुद ही है चुनाब पुर्ब जनता के किये गए वादों को सत्ता में पहुंसते जुमला कहते हैं और इनी मसलोप पर ललंसी ने दरसल हमला किया और अमित्र शाह जी ने साप शब्दों में कल हमला किया था उन्होंने कहा था कि नितिश कुमार जी को बिहार की जनता से माफी मागने चाहिए अब स्यासत हो गई ये देखते हैं आगे क्या कुछ होता है अमधासिफ की रिपोर्ट इस्पेनाई नियूज